लोकसभा चुनाव में बीजेपी के लिए मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं, खास तौर पर देश के दूसरे सबसे बड़े राज्य महाराष्ट्र में, जहां Uddhav Thackeray का साथ बीजेपी को नहीं मिल रहा है, जिससे उसे बड़ा नुकसान होना तय माना जा रहा है। पार्टी की फीडबैक रिपोर्ट भी बता रही है कि ठाकरे परिवार साथ नहीं रहेगा तो बीजेपी के लिए महाराष्ट्र में राह बहुत मुश्किल होने वाली है। इसके बाद अब बीजेपी ठाकरे की शरण में जाने को तैयार है। तो महाराष्ट्र में बीजेपी की कैसे मजबूरी बने ठाकरे, इसी सवाल पर करेंगे चर्चा। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मानसी। तो कैसे ठाकरे के आगे झुकने को तैयार हुई बीजेपी? महाराष्ट्र में बीजेपी बुरी तरह से फंस गई है। हाल ही में हुए मराठा आरक्षण आंदोलन ने उसकी इस परेशानी को और भी ज्यादा बढ़ा दिया है। राज्य का ओबीसी और मराठा दोनों ही बीजेपी से नाराज हैं। खास तौर पर मराठा वोट जो बीजेपी को सिर्फ इसीलिए महाराष्ट्र में मिलता रहा क्योंकि बीजेपी का गठबंधन Uddhav Thackeray की शिवसेना के साथ रहा है। लेकिन इस बार Uddhav Thackeray इंडिया गठबंधन के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं। ऐसे में बीजेपी के लिए मराठा वोट हासिल करना बहुत बड़ी चुनौती बन चुका है। मराठों में ठाकरे परिवार की लोकप्रियता का फायदा बीजेपी को मिलता रहा है और दो साल पहले जिस तरह से बीजेपी ने शिवसेना को तोड़कर ठाकरे परिवार को कमजोर करने की कोशिश की, उसके बाद मराठों की सहानुभूति भी Uddhav Thackeray के पक्ष में दिखाई दे रही है। अगर महाराष्ट्र की बात करें तो अब तक राज्य में 16 में से 10 मुख्यमंत्री मराठा समुदाय से ही बने हैं। मराठों में कुनबी उपजाति का प्रभाव है। सीएसडीएस के सर्वे में दावा किया गया है कि 2019 के लोकसभा चुनाव में उनतालीस प्रतिशत मराठा कुनबियों ने शिवसेना का समर्थन किया था। दूसरे नंबर पर 28 प्रतिशत के समर्थन के साथ राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी थी। बीजेपी के पक्ष में 20 प्रतिशत और कांग्रेस के पक्ष में 9 प्रतिशत मराठों का समर्थन रहा था। राज्य में बीजेपी को ओबीसी और कांग्रेस का मुस्लिमों का अच्छा खासा समर्थन हासिल हुआ था, तो शिवसेना के साथ चुनाव लड़ने के कारण मराठा वोट भी बीजेपी को मिल गया था। यही कारण था कि राज्य की 48 सीटों में से 2019 के लोकसभा चुनावों में एनडीए 41 सीटें जीतने में कामयाब हो गई थी। इससे पहले जब 2014 में महाराष्ट्र विधानसभा के चुनाव हुए तो बीजेपी और शिवसेना अलग-अलग चुनाव लड़े थे। इस चुनाव में शिवसेना को 19% वोट मिले थे, जिसमें से 10 में से 11% वोट मराठों का था। यानी साफ है कि राज्य के मराठों पर ठाकरे परिवार का दबाव बना हुआ है। शिवसेना का चुनाव निशान और नाम भले ही एकनाथ शिंदे के पास हो, लेकिन मराठे आज भी Uddhav Thackeray के साथ ही हैं। महाराष्ट्र के राजनीतिक और सामाजिक समीकरणों को देखें तो मराठा वोटर जिस तरफ जाता है उस दल की जीत तय मानी जाती है। राज्य में मराठों की संख्या 28 से 30 प्रतिशत मानी जाती है।
ऐसे में बीजेपी ने अब मराठों के बीच सेंधमारी की कोशिश तेज कर दी है। दरअसल मराठों में सबसे ज्यादा गुस्सा इस समय बीजेपी को लेकर ही दिखाई दे रहा है और इसी के चलते बीजेपी ने पहले शिवसेना को तोड़ा और फिर एनसीपी को, क्योंकि महाराष्ट्र में ये दोनों ही पार्टियां मराठों की पसंद रही हैं। अब एनसीपी बिना शरद पवार के और शिवसेना बिना Uddhav Thackeray के बीजेपी के साथ है। शरद पवार और Uddhav Thackeray नए नाम हैं और निशान के साथ चुनाव मैदान में उतर चुके हैं और दोनों ही पक्ष में जनता की सहानुभूति भी दिखाई दे रही है। ऐसे में बीजेपी के लिए चुनाव में एक बार फिर ठाकरे का सहारा जरूरी हो गया है। बीजेपी की पहली कोशिश तो Uddhav Thackeray को ही अपने कैंप में लाने की थी। पर्दे के पीछे काफी कोशिश की गई कि Uddhav Thackeray को साथ ले आया जाए, लेकिन Uddhav Thackeray ने साफ कर दिया कि वो इंडिया नहीं छोड़ेंगे। जिन दलों ने मुश्किल समय में शिवसेना का साथ दिया उन्हें धोखा नहीं देंगे। बीजेपी तो वादा करके तोड़ देती है, ऐसे में एक बार फिर वादा करके पलट सकती है। ऐसे में जिन्होंने मुश्किल समय में साथ दिया उनके साथ ही रहेंगे। Uddhav Thackeray बीजेपी के साथ जाने को तैयार नहीं है। तो दूसरी तरफ लोकसभा चुनाव में बीजेपी का काम बिना ठाकरे के चलेगा नहीं, ये बात पार्टी हाईकमान भी समझ चुका है। ऐसे में Uddhav से बात नहीं बनी तो बीजेपी अब दूसरे ठाकरे की शरण में पहुंच गई है। Uddhav के चचेरे भाई राज ठाकरे को बीजेपी अब अपने पाले में ले आई है। अब राज ठाकरे के सहारे बीजेपी मराठा वोटरों में सेंधमारी का प्लान तैयार कर रही है। Uddhav Thackeray से पहले शिवसेना का नाम और उसका चुनाव चिन्ह चुराया गया और अब बीजेपी की कोशिश है कि महाराष्ट्र में ठाकरे का नाम भी चुरा लिया जाए। बीजेपी ने इसके लिए राज ठाकरे को चुना है। पिछले दिनों राज ठाकरे को दिल्ली बुलाया गया था। यहां उनकी बीजेपी नेता विनोद तावड़े से मुलाकात हुई, गृह मंत्री Amit Shah से भी उनकी मुलाकात हुई और इसके बाद जो फॉर्मूला सामने आया वो बेहद ही चौंकाने वाला था। बीजेपी ने राज को अपनी पार्टी महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना का विलय शिवसेना में करने को कहा। अगर राज ठाकरे ऐसा करते हैं तो उन्हें शिवसेना की कमान भी दी जा सकती है। साथ ही साथ पार्टी ने एकनाथ शिंदे को भी आश्वासन दिया कि उनका सीएम पद बरकरार रहेगा और इस साल के आखिर में होने वाले विधानसभा चुनाव में भी महायुति की तरफ से वो ही सीएम उम्मीदवार होंगे। राज ठाकरे अगर शिवसेना में आते हैं तो बीजेपी और शिवसेना दोनों को फायदा हो सकता है, क्योंकि फिर राज ठाकरे के पास शिवसेना का नाम और उसका पारंपरिक चुनाव चिन्ह धनुष और तीर भी होगा। दरअसल बीजेपी को एहसास है कि मराठों के मन में Uddhav Thackeray को लेकर मराठी माणूस की जो भावना अभी भी बनी हुई है, उसमें राज ठाकरे के सहारे ही सेंधमारी की जा सकती है। एकनाथ शिंदे Uddhav Thackeray का मुकाबला नहीं कर पा रहे हैं। बीजेपी को एहसास हो चुका है कि शिंदे की जगह कोई ठाकरे ही शिवसेना का नेतृत्व कर सकता है, इसीलिए बीजेपी राज के साथ हाथ में शिवसेना की कमान देना चाहती है। Uddhav Thackeray को भी इस बात के संकेत मिल चुके हैं कि बीजेपी राज ठाकरे के सहारे शिवसैनिकों को अपने पक्ष में करने की कोशिश कर रही है।
ऐसे में जैसे ही इस डील की खबरें आईं, Uddhav Thackeray ने बीजेपी को घेर लिया। Uddhav ने कहा कि पार्टी का नाम और निशान चुराने के बाद अब बीजेपी ठाकरे का नाम चुराने की कोशिश कर रही है, लेकिन बीजेपी ठाकरे को चुरा नहीं पाएगी। साफ है बीजेपी महाराष्ट्र में बुरी तरह से फंस गई है। शिंदे को मराठियों का समर्थन नहीं मिल पा रहा है, इसीलिए पहले बीजेपी ने Uddhav को अपने पाले में करने की कोशिश की, बात सफल नहीं रही तो फिर राज पर दांव लगा रही है। यानी बीजेपी ने ये मान लिया है कि महाराष्ट्र में उसे सफलता तभी मिलेगी जब ठाकरे परिवार उसके साथ होगा। लेकिन मराठों में अगर किसी की पहचान सबसे बड़ी है तो वो है Uddhav Thackeray की, और Uddhav Thackeray इंडिया गठबंधन के साथ है। ऐसे में बीजेपी जो कोशिश कर रही है उसमें उसे सफलता मिल पाएगी, इसकी संभावना बेहद कम दिखाई दे रही है, क्योंकि मराठा बाला साहेब ठाकरे के परिवार के साथ है। राज ठाकरे ने 18 साल पहले 9 मार्च 2006 शिवसेना से अलग होकर महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना पार्टी बनाई थी, लेकिन 18 सालों में राज ठाकरे को राजनीति में कोई सफलता नहीं मिली, मराठों का उन्हें साथ नहीं मिल पाया। ऐसे में राज ठाकरे बीजेपी की कितनी मदद कर पाएंगे, इस पर सवाल बने हुए हैं। लेकिन एक बात जरूर साफ हो गई है कि बीजेपी महाराष्ट्र में तभी सफल हो पाएगी जब ठाकरे परिवार उसके साथ होगा, और असली ठाकरे तो इंडिया के साथ है। और महाराष्ट्र को लेकर हाल ही में जो सर्वे सामने आए हैं उसमें भी साफ हो गया है कि राज्य में इस बार इंडिया गठबंधन भारी पड़ रहा है। एनडीए को राज्य में बड़ा नुकसान होना तय माना जा रहा है और इसी के डर के चलते बीजेपी ठाकरे की शरण ले रही है। फिलहाल आज हमारे इस स्पेशल रिपोर्ट में इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी एक नई स्पेशल रिपोर्ट के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।